नमस्कार, Hamari Rai में आपका स्वागत है। मैं हूँ राजीव। 11 सितंबर की तारीख अमेरिका के इतिहास में काफी मायने रखती है, बल्कि यह भी कहा जा सकता है कि इस दिन घटी दो घटनाओं का विश्व पर व्यापक और गहरा प्रभाव पड़ा है। एक घटना 21वीं सदी की है और एक 19वीं सदी की। आपको याद होगा 11 सितंबर 2001 को अमेरिका में आतंकी हमला हुआ था। वर्ल्ड ट्रेड सेंटर की इमारतों को जहाज से उड़ा दिया गया था, जिसमें 2000 से अधिक लोग मारे गए थे। ये किसी डरावनी फिल्म का सीन नहीं था, जबकि एक कड़वी हकीकत दुनिया के सामने थी कि पूंजीवाद ने धर्म और सत्ता का जो दांव तीसरी दुनिया के देशों को कमजोर करने के लिए खेला था, वो आतंकवाद की शक्ल में भस्मासुर बनकर उसे बर्बाद करने आया है। सर्वशक्तिमान होने का दंभ भरने वाला अमेरिका उस दिन आतंकी ताकतों के आगे लाचार नजर आया था। इस घटना ने दुनिया में धर्म के नाम पर बनी खाई को कुछ और गहरा कर दिया और अविश्वास का अंधेरा पहले से अधिक गाढ़ा हो गया। खैर, अब बात करें 19वीं सदी के 11 सितंबर की। जी हां, अठारह सौ तिरानवे में 11 सितंबर को शिकागो की धर्म संसद में स्वामी विवेकानंद ने भाषण दिया था, जिसकी शुरुआती पंक्तियों ने ही दुनिया का ध्यान खींचा था। विवेकानंद ने अपने भाषण की शुरुआत अमेरिका के बहनों और भाइयों के संबोधन से की थी। उसके बाद भारत की महान संस्कृति की बात कही। उन्होंने सभी धर्मों का महत्व बताते हुए कहा था कि जिस तरह अलग-अलग जगहों से निकली नदियां अलग-अलग रास्तों से होकर आखिरकार समुद्र में मिल जाती हैं, ठीक उसी तरह मनुष्य अपनी इच्छा से अलग-अलग रास्ते चुनता है। ये रास्ते देखने में भले ही अलग-अलग लगते हैं, लेकिन ये सब ईश्वर तक ही जाते हैं। स्वामी विवेकानंद ने धार्मिक कट्टरता के कारण हुई हिंसा का भी जिक्र किया था कि किस तरह इसके कारण दुनिया की कई सभ्यताएँ मिट गईं। अगर स्वामी विवेकानंद के भाषण का अर्थ दुनिया ने समझा होता तो 9/11 जैसी घटना से बचा जा सकता था, लेकिन हमने तब भी सबक नहीं लिखा लिया और अब भी कुछ सीखने तैयार नहीं है। और इसका ताज़ा उदाहरण है 8 सितंबर को इसी शिकागो में RSS प्रमुख Mohan Bhagwat का दिया हुआ भाषण। गनीमत यह थी कि यह धर्म संसद नहीं, विश्व हिंदू सम्मेलन का मंच था। इस मंच से भागवत ने स्वामी विवेकानंद को याद किया, लेकिन उनकी कही बातों को भुलाने में ही उन्हें फायदा दिखा। इसीलिए उन्होंने हिंदू धर्म को बचाने का आह्वान दुनिया भर के हिंदुओं से किया। हिंदुत्व को बचाने और बढ़ाने की इस जिम्मेदारी में उन्होंने हिंदुओं की तुलना शेर से की, लेकिन इस शेर को जंगली कुत्तों से खतरा भी बताया। समझ नहीं आता कि यह कौन सा हिंदुत्व है जो दूसरों का अपमान करने को उकसाता है। Mohan Bhagwat ने अपने भाषण में हिंदुओं की तुलना महाभारत के पांडवों से की। जाहिर है कि वे फिर से धर्म युद्ध जैसा माहौल बनाना चाहते हैं। उन्होंने कृष्ण और युधिष्ठिर का भी उदाहरण दिया। कहने की जरूरत नहीं कि धर्मराज कहलाने वाले युधिष्ठिर ने किस तरह जीत के लिए अर्धसत्य या कहें तो झूठ का सहारा लिया था, जब उन्होंने अश्वत्थामा के मरने की बात कही थी।
यानी संघ हिंदुत्व की जीत के लिए अनैतिक तरीकों को अपनाने से गुरेज नहीं करेगा, ये नजर आ रहा है। उन्होंने गैर हिंदुओं की तुलना केवल जंगली कुत्ते से नहीं बल्कि कीड़े मकोड़े से भी की। उन्होंने कहा कि हिंदू वो समाज है जिसने कीट पतंगों के जीवित रहने के अधिकार को स्वीकार किया। Mohan Bhagwat विश्व हिंदू सम्मेलन के मंच से बोल रहे थे तो जाहिर है कि हिंदुत्व की बातें ही करते, लेकिन इसके लिए क्या ये जरूरी था कि दूसरे धर्मों का अपमान हो? साफ शब्दों में Mohan Bhagwat ने कुछ नहीं कहा, लेकिन जो भाषण दिया वो किसी जहर बुझे तीर से कम नहीं था। उन्होंने हिंदुओं को हर फील्ड में इंटेलिजेंट बताया। ये तो पता नहीं कि ये दिव्य ज्ञान उन्हें किस आधार पर मिला। क्या दुनिया के बड़े आविष्कार हिंदुओं के नाम पर हैं, या नोबेल विजेताओं की सूची हिंदुओं से अटी पड़ी है, या खेल, संगीत, कला, विज्ञान, इन सब में केवल हिंदुओं का ही बोलबाला है? खैर, ये तर्कों की बातें हैं और इस वक्त हिंदुत्व में तर्क की परंपरा पर मिट्टी डाल दी गई है। हिंदुत्व के बूते सरकार बनवाने वाले और चलाने वाले दोनों ही सिर्फ अपने अपने मन की बात कर रहे हैं। धर्म के इस जुनून में वे स्वामी विवेकानंद की शिक्षा को भुला रहे हैं, भारत के उस सहिष्णुतावादी रास्ते को भुला रहे हैं जिस पर चलकर ये देश दुनिया में महान कहलाया, और ये भी भूल रहे हैं कि दूसरों को हिकारत से देखने और नफरत का कारोबार फैलाने का नतीजा अमेरिका ने भुगता है और अब भारत भी भुगत रहा है। तो Hamari Rai में आज बस इतना ही। देखते रहिए DB Live. नमस्कार। हमारे चैनल से जुड़े रहने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें DB Live, सब्सक्राइब बटन को क्लिक करें और बेल आइकन को दबाना न भूलें ताकि खबरें आप तक पहुंचती रहें।